नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। अग्निवीरों की भर्ती के लिए इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इसका मतलब साफ है कि सरकार अग्निपथ स्कीम को वापस लेने के मूड में नहीं है। हालांकि कई जगहों पर इस स्कीम का समर्थन भी किया जा रहा है। आर्मी और एयरफोर्स दोनों में ही 75% अग्निवीरों की सिर्फ 4 साल के लिए भर्ती की जाएगी। आज हम आपको इस खबर में बताने जा रहे हैं कि अगर आप अग्निपथ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसका क्या प्रोसेस है। किसी भी पद के लिए अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट्स की उम्र कम से कम 17.5 साल और ज्यादा से ज्यादा 23 साल होनी चाहिए। 1 जुलाई 2022 से Registration की प्रक्रिया शुरू हो रही है। अंतिम तारीख की घोषणा अभी तक नहीं की गई है। साथ ही साथ 6 पदों पर भर्ती की जा रही है। पहला अग्निवीर जनरल ड्यूटी, दूसरे नंबर पर अग्निवीर टेक्निकल, तीसरे नंबर पर अग्निवीर टेक्निकल, चौथे नंबर पर Agniveer clerk store keeper technical, पांचवें नंबर पर अग्निवीर ट्रेड्समैन 10वीं पास, छठे नंबर पर अग्निवीर ट्रेड्समैन 8वीं पास। अग्निपथ स्कीम के तहत सेना में भर्ती के लिए एनसीसी का ए सर्टिफिकेट वाले कैंडिडेट्स को बोनस के तौर पर 5 नंबर, बी सर्टिफिकेट वाले कैंडिडेट्स को 10 नंबर और एनसीसी के सी सर्टिफिकेट वाले कैंडिडेट्स को 15 नंबर मिलेंगे। एनसीसी के सी सर्टिफिकेट वाले कैंडिडेट्स को अग्निवीर जनरल ड्यूटी और कलर क्लर्क स्टोर कीपर पदों के लिए सीईई यानी कॉमन एंट्रेंस एग्जाम में भी छूट मिलेगी। अग्निवीरों की सैलरी कुछ इस प्रकार है। पहले साल तीस हजार रुपए प्रति महीने, दूसरे साल तैंतीस हजार रुपए प्रति महीने, तीसरे साल छत्तीस दशमलव पांच हजार रुपए प्रति महीना, चौथे साल चालीस हजार रुपए प्रति महीना। 75% अग्निवीर 4 साल के बाद रिटायर हो जाएंगे। Registration की प्रक्रिया आज यानी 24 जून से शुरू हो रही है, जो कि 5 जुलाई तक चलेगी। जनरल ड्यूटी यानी जीडी सैनिक पद के लिए मान्यता प्राप्त बोर्ड से 10वीं या 12वीं पास होना जरूरी है। आपकी उम्र कम से कम 17.5 साल से और ज्यादा से ज्यादा 21 साल की होनी चाहिए। अग्निपथ योजना का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। 24 जून यानी आज से एयरफोर्स में Registration आर्मी के लिए शुरू हो जाएगी। आर्मी के लिए 6 पदों पर भर्तियां निकली हैं। उम्र क्या होनी चाहिए, मान्यता प्राप्त किस स्कूल या यूनिवर्सिटी से चाहिए, वो सारी जानकारी हमने आपको इस खबर में बताई। साथ ही साथ प्रक्रिया क्या है, मासिक वेतन कितना होगा प्रति साल के अनुसार, वो भी आपने इस खबर में जाना। आपको बताएं कि 1 जुलाई 2022 से Registration की प्रक्रिया शुरू हो रही है और इस साल के अंतिम महीने यानी दिसंबर में देश को अग्निवीर का पहला बैच भी मिल जाएगा। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। न कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।